इस जीव को देखिए। सुंदर सा दिख रहा तैरता हुआ यह प्राणी जेलीफिश है, लेकिन आप इसकी सुंदरता पर मत जाइए। इसके डंक वास्तव में हमें घायल कर सकते हैं। यहाँ तक कि जेलीफिश की कुछ प्रजातियाँ जानलेवा भी हो सकती हैं। जेलीफिश नाइडेरिया संघ से संबंधित प्राणी है। यह नाम निडोस शब्द से आया है, जिसका अर्थ है नेटल। यह एक प्रकार का पौधा होता है, जिसमें डंक की तरह छोटे-छोटे कांटे होते हैं और नाइडेरिया संघ के जीवों में भी डंक होते हैं, इसलिए इन्हें यह नाम दिया गया है। और ये कहाँ पाए जाते हैं? वास्तव में ये सभी जलीय जीव होते हैं और महासागरों एवं समुद्रों में पाए जाते हैं। ये डिप्लोब्लास्टिक या द्विकोरिकी होते हैं, जिसका अर्थ है कि भ्रूण अवस्था में इनमें ऊतकों की दो परतें होती हैं, एक्टोडर्म जो बाहरी ऊतक परत होती है और एंडोडर्म जो आंतरिक परत होती है। ऊतकों की ये दोनों परतें एक स्थान को घेरे रहती हैं, जिसे आंत या इनका पाचन तंत्र कहा जाता है। नाइडेरिया ऐसा पहला संघ है, या हम कह सकते हैं कि ऐसा सबसे प्राचीन संघ है जिसमें ऊतक स्तर का संगठन मिलता है। यह किसी प्रकार की शारीरिक सममिति वाला भी पहला संघ है। वास्तव में यदि हम इस जेलीफिश को बीच से एक समतल से काटें, हालाँकि यह समतल हमें यहाँ एक रेखा की तरह दिख रहा है, लेकिन यदि आप त्रिविमीय आकृति के रूप में इसे इमेजिन करें तो आप देखेंगे कि यह समतल इसे दो समरूप भागों में विभाजित करता है। इसे इस तरह के कई और समतलों से दो समरूप भागों में विभाजित किया जा सकता है, यानी यहाँ इस तरह के समतलों की संख्या वास्तव में असंख्य हो सकती है। यदि इस तरह के समतलों की संख्या एक से अधिक है जो जीव के शरीर को दो समरूप भागों में विभाजित कर सकते हैं, तो इस तरह की शारीरिक सममिति को रेडियल सिमेट्री या अरीय सममिति कहा जाता है। इसके विपरीत बाइलेटरल सिमेट्री या द्विपार्श्व सममिति में केवल एक ही ऐसा तल होता है जो शरीर को दो समरूप भागों में विभाजित कर सकता है, यानी यह अरीय सममिति है। अब जेलीफिश की यह विशेष आकृति होती है। यह नाइडेरिया संघ के जीवों में मिलने वाले दो प्रकार के शरीर रूपों में से एक है। जेलीफिश में जिस प्रकार का शरीर होता है उसकी आकृति एक छतरी जैसी होती है। यह इसका मुख होता है और ये दोनों संरचनाएँ टेंटिकल्स या स्पर्शक कहलाती हैं। इन स्पर्शकों में ही डंक या दंश होते हैं। इस प्रकार की शारीरिक संरचना को मेडुसा कहा जाता है।
अब यदि हम इस शारीरिक संरचना को उल्टा कर दें ताकि मुख ऊपर की ओर आ जाए, तो यह संरचना हमें कुछ इस तरह दिखाई देती है। यानी अब यह इसका मुख है और ये स्पर्शक है। इस प्रकार की शारीरिक संरचना को पॉलिप कहा जाता है। यानी मेडुसा और पॉलिप ये दो प्रकार की शारीरिक संरचनाएँ हैं जिन्हें हम नाइडेरिया फाइलम में देख सकते हैं। जेलीफिश की शारीरिक संरचना मेडुसा वाली होती है। इसमें मुख नीचे की ओर होता है और ये सभी इसके स्पर्शक हैं जो नीचे की ओर हैं। यदि हम पॉलिप की बात करें तो इसके उदाहरण सी एनिमनी यानी समुद्री एनीमोन और हाइड्रा हैं। मेडुसा और पॉलिप दोनों रूपों में एक सेंट्रल गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी यानी केंद्रीय जठर संवहनी गुहा होती है। आप इस गुहा को यहाँ शरीर के अंदर देख सकते हैं। यही वह स्थान है जहाँ पाचन होता है, यानी यह इन जंतुओं का पाचन तंत्र है। इसलिए ये मुख के माध्यम से भोजन ग्रहण करते हैं और इसे यहाँ पचाते हैं। लेकिन भोजन का कुछ हिस्सा कोशिकाओं के अंदर भी पचता है, यानी इनमें कुछ पाचन कोशिकाओं के अंदर होता है, जिसे अंतःकोशिकीय पाचन कहते हैं, और कुछ पाचन कोशिकाओं के बाहर केंद्रीय जठर संवहनी गुहा में होता है, जिसे बाह्य कोशिकीय पाचन कहते हैं। नाइडेरिया संघ के जीवों में यह दोनों प्रकार से पाचन होता है। एक बार जब भोजन पच जाता है तो पोषक तत्वों को अवशोषित कर लिया जाता है और अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। दुर्भाग्य से इनमें अपशिष्ट मुख के माध्यम से ही बाहर निकलते हैं। इसके लिए हमें इनमें कोई विशिष्ट उत्सर्जी अंग देखने को नहीं मिलते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि इस गुहा के लिए गैस्ट्रो यानी जठर शब्द का उपयोग क्यों किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर पाचन होता है। लेकिन इसे वैस्कुलर यानी संवहनी क्यों कहा जाता है? इसका कारण यह है कि नाइडेरिया जीवों में यह स्थान न केवल पाचन तंत्र के रूप में कार्य करता है, बल्कि यह परिसंचरण तंत्र के रूप में भी कार्य करता है। वैस्कुलर या संवहनी का अर्थ वाहिकाओं से होता है। जैसे हमारे पास रक्त वाहिकाएँ होती हैं, लेकिन इन जीवों में रक्त वाहिकाएँ नहीं होती। इनका परिसंचरण तंत्र अत्यंत सरल होता है। आपको पता होगा कि हमारा परिसंचरण तंत्र शरीर की सभी कोशिकाओं तक ऑक्सीजन और पोषक तत्वों को पहुंचाता है और उन कोशिकाओं से अपशिष्ट पदार्थों एवं कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालता है। इन जीवों में यह गुहा भी बिल्कुल ऐसा ही कार्य करती है। जब भोजन मुख के माध्यम से अंदर आता है तो उसके साथ ढेर सारा पानी भी अंदर आ जाता है, क्योंकि ये सभी जलीय जीव हैं और इस पानी के साथ ऑक्सीजन भी आती है।
गुहा के चारों ओर स्थित ये सभी कोशिकाएँ पानी से ऑक्सीजन ले लेती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को इस पानी में छोड़ देती हैं। इसी प्रकार ये कोशिकाएँ अंदर आने वाले पानी से पोषक तत्वों को भी ले लेती हैं और अपशिष्ट उत्पादों को इस पानी में छोड़ देती हैं। इसके बाद जब यह पानी मुख के माध्यम से बाहर निकलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड और अपशिष्ट पदार्थ भी शरीर से बाहर चले जाते हैं। यही कारण है कि इसे वेस्कुलर यानी संवहनी गुहा भी कहते हैं। तो इस प्रकार गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी पाचन तंत्र और परिसंचरण तंत्र दोनों की तरह काम करती है। चलिए अब देखते हैं कि क्या इनमें कोई अन्य अंग तंत्र भी होते हैं। तो ये बहुत सरल जीव होते हैं, इसलिए इनका शरीर बहुत अधिक परिष्कृत नहीं होता है। लेकिन कुछ नाइडेरिया जीवों में एक कंकाल होता है, जैसे ये कोरल, जो पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र भी होते हैं, क्योंकि ये देखने में वास्तव में सुंदर लगते हैं। ये समुद्र के नीचे होते हैं और इनके शरीर में कैल्शियम कार्बोनेट से बना कंकाल होता है। लेकिन नाइडेरिया जीवों की सबसे प्रमुख विशेषता नाइडोब्लास्ट यानी दंशकोरक होते हैं। नाइडोब्लास्ट एक कोशिका होती है जो कुछ इस तरह दिखाई देती है। इसके अंदर एक दंश या डंक होता है जिसे नेमेटोसिस्ट कहा जाता है। यह दंश सामान्यतः चारों ओर कुंडलित रहता है, लेकिन जैसे ही कोई शिकारी या शिकार इसके पास आता है तो यह दंश बाहर आ जाता है और उस शिकारी या शिकार पर आक्रमण कर देता है। यह दंश उस शिकारी या शिकार के शरीर में चला जाता है और इस दंश से निकलने वाला विष उस शिकारी या शिकार को पंगु बना देता है और यदि वह बहुत छोटा है तो उसकी मृत्यु भी हो जाती है। यानी हम कह सकते हैं कि नेमेटोसिस्ट का एक कार्य शिकार करना है और इसका दूसरा कार्य बचाव करना है। जैसे किसी शिकारी से सामना होने पर ये जीव अपने इस दंश की मदद से अपना बचाव करने का प्रयास करते हैं। लेकिन इसका एक अन्य कार्य जीव को किसी सतह से जोड़ने के लिए भी होता है। कभी-कभी इन दंश में एक गोंद होती है जो जीव को समुद्र के नीचे सतह पर चिपकने में मदद करती है ताकि वे वहाँ स्थिर हो सकें। लेकिन डंक मारना या दंशों का उपयोग करना नाइडेरिया जीवों की एकमात्र विशेषता नहीं है। इसके अलावा इनमें ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशंस यानी पीढ़ी एकांतरण भी होता है, जो सामान्यतः पौधों में पाया जाता है। इसे मेटाजेनेसिस भी कहा जाता है। पौधों में पीढ़ी एकांतरण स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट यानी द्विगुणित और अगुणित प्रकार के पौधों के बीच होता है, लेकिन यहाँ पीढ़ी एकांतरण पॉलिप और मेडुसा रूपों के बीच में होता है।
यहाँ याद रखें कि सभी नाइडेरिया जीवों में ये दोनों शरीर रूप नहीं मिलते हैं। जैसे जेलीफिश में केवल मेडुसा रूप होता है, जबकि हाइड्रा में केवल पॉलिप रूप होता है। लेकिन कुछ नाइडेरिया जीव ऐसे भी हैं जिनमें पॉलिप और मेडुसा दोनों शरीर रूप मिलते हैं। इन जीवों में जनन द्वारा पीढ़ी एकांतरण होता है। तो यह एक नाइडेरिया जीव है जो पॉलिप रूप में है और इसमें यह एक विशेष शाखा है जिसमें अलैंगिक जनन होता है, यानी यह शाखा अलग हो जाती है जिससे मेडुसा रूप बन जाता है। अब मान लीजिए कि यह मेडुसा एक मादा है। आमतौर पर नाइडेरिया जीवों में लिंग अलग-अलग होते हैं, लेकिन ऐसा होना आवश्यक नहीं है। इस मामले में हम मान लेते हैं कि लिंग अलग-अलग हैं। इसका मतलब यहाँ एक नर मेडुसा होगा जो किसी अन्य जीव से बना होगा और अब मादा मेडुसा पानी में एक अंडा देती है और नर मेडुसा से शुक्राणु निकलते हैं और फिर निषेचन होता है। निषेचन होने पर युग्मनज बनता है जो बड़ा होने पर लार्वा में बदल जाता है। यह लार्वा गति करते हुए किसी ऐसे स्थान पर पहुंचता है जहां यह स्थिर हो सके। यह एक स्थान पर समुद्र की सतह से चिपक जाता है और फिर धीरे-धीरे बड़ा होकर पॉलिप रूप ले लेता है। इस प्रकार मेडुसा हमेशा पानी में तैरते रहते हैं, जबकि पॉलिप आमतौर पर एक ही स्थान पर स्थिर रहते हैं। जब पॉलिप रूप से मेडुसा रूप का निर्माण होता है तो यह अलैंगिक जनन होता है, और जब मेडुसा रूप से पॉलिप रूप का निर्माण होता है तो जैसा कि हमने अभी देखा, यह निर्माण शुक्राणु द्वारा अंडे के निषेचन के बाद जाइगोट बनने और फिर जाइगोट से लार्वा बनने के द्वारा होता है, इसलिए यह लैंगिक जनन होता है। इस प्रकार पॉलिप से मेडुसा अलैंगिक जनन द्वारा और मेडुसा से पॉलिप लैंगिक जनन द्वारा बनते हैं।